बटेंगे तो कटेंगे और बांग्लादेशी, पाकिस्तान, बेटी उठा ले जाएंगे, इस तरीके की बातें चुनाव में हो रही हैं। कैसे काउंटर कर पा रहे हैं इनको?
देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि ये गैर मुद्दे हैं जिसकी चर्चा bjp कर रही है। महंगाई से आम आदमी की कमर टूट रही है, उस पर आप बात करने के लिए तैयार नहीं है। आप चुनाव में बटेंगे कटेंगे ये सब बातें कर रहे हैं। आप बताइए ना, आपने महाराष्ट्र के लिए क्या किया है?
क्यों बांट के काट रहे हैं? मतलब ये तो सवाल पूछ रही है bjp. योगी जी प्रचार कर रहे हैं, modi जी ने एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, सेफ रहेंगे। अखबारों में तो अब तो लंबे लंबे एड्स भी आ रहे हैं इस तरीके के नारे के। और उधर उद्धव साहब भी नाराज़ हैं कि उनका उनकी चेकिंग क्यों कर ली election कमीशन ने।
देखिए, मैं मानती हूँ इसके लिए कोई कमबैक की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि महाराष्ट्र की जनता बटने कटने की राजनीति में कभी उन्होंने विश्वास नहीं रखा है। करीब करीब साढ़े सात साल भारतीय जनता पार्टी सरकार में रही है महाराष्ट्र में, और ये जो ढाई साल रही है, इन्होंने दो राज्य स्तर की पार्टियों को तो तोड़ा ही तोड़ा, साथ ही साथ परिवारों में लड़ाई लड़वाई है।
जहां हिंदू मुसलमान की राजनीति नहीं है वहां क्या नारा लगाते हैं? वहां कहते हैं बटोगे तो जीतोगे। वहां बटोगे कटोगे नहीं कहते। अभी आपके मुंह से निकला ना जाट नान जाट, वहां क्या कहते हैं? हिंदू हिंदू अलग हो जाओ। तो ये भारत की राजनीति के सबसे फरेबी लोग हैं। मैं तो इसको भारतीय झूठा पार्टी कहता हूँ। और मैं तो प्रधानमंत्री के बारे में कहता हूँ कि झूठ बोलने की महारत है उनको। गंजे को भी कंघी बेच सकते हैं, ये हुनर है हमारे प्रधानमंत्री के अंदर, ये आप याद रखिएगा।
आई थिंक महाराष्ट्र की हिस्ट्री में होगा कि over sixty people were suspended by the BJP. Ajit Pawar ji has very categorically said कि मैंने 48 घंटे की एक सरकार बनाई, अडानी मेरे साथ बैठा था उस टेबल पे।
more हाँ,
इनको चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग करने वाले देवेंद्र फडणवीस बयानबाजी करते थे, वो उनके बगल में बैठे हैं। नहीं नहीं नहीं, कदी करना नहीं, यानी मैं कभी भी अलायंस करूंगा नहीं एनसीपी के साथ, वो करते हैं।
नरेंद्र modi जी का न कोई सिद्धांत है, न उनकी बात का कोई मतलब है। एक काम वो कर सकते हैं, झूठ बोलने में अगर कोई प्रतियोगिता कराई जाए तो दुनिया में नंबर एक पे आएंगे।
आदाब, नमस्कार। हम महाराष्ट्र में हैं, मुंबई में हैं, कुछ ग्राउंड रिपोर्ट्स और कुछ इंटरव्यूज आपको दिखा रहे हैं। बहुत दो दिलचस्प लोग हमारे साथ हैं। इनको आपने पार्लियामेंट में देखा होगा बोलते हुए और सस्पेंड होते हुए। आप उस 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 प्रचार में आ, आ, अब वो लोग महाराष्ट्र में साथ में प्रचार कर रहे हैं। हम जानते हैं राज्यसभा सांसद आम आदमी पार्टी के Sanjay Singh और Priyanka Chaturvedi जो शिवसेना यूबीटी के राज्यसभा सांसद स्पोक्स पर्सन, आप इनको टीवी पर दोनों लोगों को देखते रहते हैं। तो ये टीवी से निकल करके सड़क पर भी प्रचार कर रहे हैं ज़बरदस्त। अब इनकी जो बातें हैं वो भी बहुत दिलचस्प आप रैलियों में सुन रहे होंगे। बीजेपी का कैंपेन है, बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे। बम्बई अक्सर दूसरी तरीके से हमने देखा है, हम अक्सर सालों से बम्बई आते रहे हैं और यहाँ की सड़कों पर कभी कटेंगे तो बटेंगे और बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे नेक रहेंगे, एक रहेंगे सेफ रहेंगे, ऐसे नारे सड़कों पर नज़र नहीं आते, तो जो नज़र आ रहे हैं। इन सब चीज़ों पर बात करेंगे कितना बड़ा चैलेंज है महाराष्ट्र विकास अघाड़ी के सामने। और Sanjay Singh और प्रियंका जी कुछ रैलियां साथ में कर रहे हैं, अलग-अलग भी कर रहे हैं, तो एक अच्छी बात है। सबसे पहले संजय जी चूंकि दिल्ली से आए हैं, फिर बॉम्बे से बात करेंगे हम। संजय जी, आप दिल्ली से महाराष्ट्र चल करके आएंगे, आए हैं। योगी जी भी उत्तर प्रदेश से चल करके आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश से आपका भी ताल्लुक है। आ, बटेंगे तो कटेंगे और बांग्लादेशी, पाकिस्तान, बेटी उठा ले जाएंगे, इस तरीके की बातें चुनाव में हो रही हैं। आप लोग साथ में इस बार लग रहा है india गठबंधन में आप कमान थामे हुए हैं, कैसे काउंटर कर पा रहे हैं इनको?
देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि ये गैर मुद्दे हैं जिसकी चर्चा बीजेपी कर रही है। महाराष्ट्र में बेरोजगारी मुद्दा है, किसानों की जो हालत है वो मुद्दा है, तीन हज़ार से ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या की है, साठ हज़ार महिलाएं लापता हैं, अपहरण हो चुका है या तो उनके साथ दुष्कर्म हुआ है, ये मुद्दा है। तो आप इन सारे मुद्दों पे बातचीत नहीं कर रहे हैं। आपने यहाँ पे लोकतंत्र और संविधान की हत्या करके एक सरकार को गिरा के दो पार्टियों को तोड़ के आपने अवैध तरीके से एक सरकार बनाई है, उस पर आप कोई बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। महंगाई से आम आदमी की कमर टूट रही है, उस पर आप बात करने के लिए तैयार नहीं है। आप चुनाव में बटेंगे कटेंगे ये सब बातें कर रहे हैं। आप बताइए ना आपने महाराष्ट्र के लिए क्या किया है। आप दो लाख करोड़ की योजना महाराष्ट्र से अपने गृह राज्य में लेके चले गए modi जी। सौतेली माँ जैसा व्यवहार आप महाराष्ट्र के साथ कर रहे हैं, ये तो अच्छी बात नहीं है। तो बटेंगे कटेंगे क्या है? और एक सेफ वाला जो नारा है, आप लोगों को कहीं से गलतफहमी होगी, वो अडानी के लिए नारा है। वो कह रहे हैं कि हम तुम एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे।
ये ये आपका कमबैक है, ये आपका कमबैक है।
आप हाँ, ये ये मतलब है उसका। और दूसरा दूसरा मुझे बहुत अफसोस होता है कि भारत के प्रधानमंत्री दस साल से देश के प्रधानमंत्री हैं, बाईस राज्यों में बीजेपी की सरकार है, खुद उनका गृह मंत्री है, रक्षा मंत्री है, और दस साल के बाद आप कहते हैं भैंस चुरा ले जाएगा, मंगलसूत्र चुरा ले जाएगा, रोटी चुरा ले जाएगा, बेटी चुरा ले जाएगा। तो आप प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे के जाके गुजरात में घास छीलिए। आप देश के प्रधानमंत्री होके ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, हिंदुओं को डरा रहे हैं आप कि उनकी बेटी चोरी हो जाएगी।
संजय संजय जी ऐसी बातें बोल रहे हैं आप, जेल भी जाके आ चुके हैं, फिर भी आप ऐसी बातें बोल रहे हैं, फिर भी ऐसी बातें क्यों बोल रहे हैं आप?
वो सब आप छोड़िए, उसका उसकी सबकी आप बात छोड़ दीजिए। जेल वेल जाने के लिए हम लोग तैयार रहते हैं, वो कोई मुद्दा नहीं। तेईस मुकदमा तो इन्होंने यूपी में लिखा, देशद्रोह का मुकदमा लगाया, पीएमएलए में छः महीने जेल में डाला, आगे भी तैयार हैं, उसकी कोई बात नहीं है। बात यह है कि आप इस देश को किस ओर लेके जा रहे हैं? एक सौ बयालीसवें स्थान पे भारत प्रति व्यक्ति आय के मामले में खड़ा है। लाखों करोड़ रुपए का कर्जा आपने अपने दोस्तों का माफ़ कर दिया। आप इस देश के किसान के कर्जे की माफ़ी की बात आती है तो उसको लाठियां लाठियों से पिटवाते हैं, डीएपी खाद उनको नहीं मिल रही है।
तो असल मुद्दे पे आप बात नहीं कर रहे हैं। मैं तो कह रहा हूँ महाराष्ट्र के रैलियों में कि भाई अगर आप बटेंगे तो आपके स्कूल बंद होंगे, अस्पताल बंद होंगे, सड़कें टूटी हुई होंगी, बेरोजगारी के कारण आपको आत्महत्या करना पड़ेगा, किसानों की बदहाली के कारण उनको आत्महत्या करना पड़ेगा, भारत की सेना को ठेके पे रखा जाएगा चार साल के। तो इसलिए न बटिए न कटिए, मिल के बीजेपी को रपटिए, ये हमने नारा दिया है।
ना बटना फिर से बोलिए।
न बटिए न कटिए, मिल के बीजेपी को रपटिए।
रपटिया का हम तो समझ रहे बराबर दर्शकों को समझाइए रपटिया का मतलब क्या होता है।
अरे आप, आप कानपुर से आते हैं, हम मैं सुल्तानपुर से आता हूँ, अवध के इलाके में होता है, मिल के दौड़ा लीजिए, तो मिल के बीजेपी को रपट दीजिए, ये हम कह रहे हैं।
नहीं ना हाँ, दर्शकों को समझाइए। ये Sanjay Singh का
यहाँ रपटा मतलब होता है थप्पड़ मारना, तो मैं मराठा के महाराष्ट्र के लोगों से कहना चाहता हूँ वो काम मत कीजिएगा, लेकिन इनको रपट लीजिए, दौड़ा लीजिए, इनको चुनाव से खदेड़िए। और बहुत अच्छा यहाँ पे महाविकास अघाड़ी का प्रचार चल रहा है। अब देखिए ना, यहाँ उद्धव ठाकरे की का हेलीकॉप्टर चेक कर, वो मुद्दा नहीं है।
आपको तो सीटें दी नहीं आम आदमी पार्टी को तो सीटें दी नहीं।
मुद्दा इस समय ये नफरती लोगों को हिंदुस्तान में रोकने का है, सीटों का मुद्दा नहीं है। सीटों सीटों का मुद्दा होता तो हमें तो चुनाव लड़ने के लिए कहा था महाविकास अघाड़ी ने, हमने खुद तय किया कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और इनके लिए प्रचार करेंगे, हम कर रहे हैं। बीजेपी की नफरत की राजनीति को रोकना प्राथमिकता है, वो बड़ी लड़ाई है।
हम्म,
हमारे साथ भी वही हुआ, उद्धव ठाकरे जी के साथ भी वही हुआ, शरद पवार जी के साथ भी वही हुआ। अब पार्टियां तोड़ रहे हैं, मुख्यमंत्रियों को पकड़ पकड़ के जेल में डाल रहे हैं, लोगों को अपमानित कर रहे हैं, तो इसलिए मैं आया हूँ।
ठीक है। प्रियंका जी अब आपका बम्बई आपका महाराष्ट्र क्यों बांट के काट रहे हैं? मतलब ये तो सवाल पूछ रही है बीजेपी, योगी जी प्रचार कर रहे हैं, modi जी नेक रहेंगे तो नेक रहेंगे, सेफ रहेंगे। अखबारों में तो अब तो लंबे लंबे एड्स भी आ रहे हैं इस तरीके के नारे के। और उधर उद्धव साहब भी नाराज़ हैं कि उनका उनकी चेकिंग क्यों कर ली election कमीशन ने, वो तो नियमों के मुताबिक है। कैसे काउंटर करेंगे आप लोगों का, आप लोगों का कम बैक क्या है?
देखिए, मैं मानती हूँ इसके लिए कोई कमबैक की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि महाराष्ट्र की जनता बटने कटने की राजनीति में कभी उन्होंने विश्वास नहीं रखा है। तो भारतीय जनता पार्टी इस राजनीति को इसलिए ला रही है क्योंकि उत्तर भारत में उनको लगा है, उत्तर प्रदेश में उनको लगा होगा कि हाँ हम लोग इस तरीके का भय का माहौल बना सकते हैं। महाराष्ट्र में ये सेम चीज़ अप्लाई नहीं कर रही है, ना वो किसी तरीके से जनता के मन में बैठ रही है। तो मुझे इसमें काउंटर करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारा मुद्दा महाराष्ट्र से जुड़ा हुआ है। जब आप हमारे कारोबार दूसरे राज्यों में लेकर गए, हमारे युवाओं को berozgar छोड़कर गए, लाड़की बहन आप तब लाते हैं जब लोकसभा का चुनाव आप हारते हैं। आपने महंगाई तो पंद्रह हज़ार रुपये माह कर दी है, पंद्रह सौ रुपये उनके हाथ में देते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो अब आपको वोट करेंगे और आपकी लाड़की बहनें बन गई।
आप किसानों को, आए दिन किसानों की फार्मर सुसाइड्स रुक नहीं रही हैं, कोई उन मुद्दों पे बात ही नहीं करेंगे। नरेंद्र modi आएंगे उस पर बात नहीं करेंगे। करीब करीब साढ़े सात साल भारतीय जनता पार्टी सरकार में रही है महाराष्ट्र में, और ये जो ढाई साल रही है, इन्होंने दो राज्य स्तर की पार्टियों को तो तोड़ा ही तोड़ा, साथ ही साथ परिवारों में लड़ाई लड़वाई है।
हम्म। हम्म।
आज सुप्रिया सुले और सुनेत्रा पवार की जो लड़ाई हुई थी, ये भारतीय जनता पार्टी से प्रायोजित थी।
हम्म।
तो ये ये राज्य जहाँ पे बाबा साहेब अंबेडकर जी का राज्य माना जाता है, यहाँ से हमारी जो ज्वलंत जो हमारी विचारधारा रही है, चाहे वो छत्रपति शाहू की हो, महात्मा फूले की हो और महामानव अंबेडकर की हो, उनको भी खत्म करने का इन्होंने काम किया। ये हमारे मुद्दे हैं, ये हम जनता के बीच में लेकर जा रहे हैं।
ये मुद्दे लेकर के जा रहे हैं। bjp ने बहुत पोलराइज कैंपेन, और ऐसा नहीं है कि bjp ऐसा नहीं करती।
हाँ।
bjp ने लोकसभा चुनाव में भी प्रधानमंत्री ने मुस्लिम लीग का मैनिफेस्टो कहा था, congress के मैनिफेस्टो को, मंगलसूत्र वगैरह, बहुत हाई, जैसे जैसे Sanjay Singh ji ने कहा कि bjp असल मुद्दों पर बात नहीं करती। बीजेपी का हमेशा कैंपेन करने का तरीका ये रहा है, भाषा कैसी ही रही हो, वो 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 काम कर रहे हैं और उनको उनको नहीं, बट बट उनको उनको उसका फायदा मिला है।
हाँ, वो उनका हाँ election टूल किट है उनका। नहीं, महाराष्ट्र में इसीलिए लोकसभा में आप देखेंगे, महाराष्ट्र के चुनाव में यही कहा, आकर उद्धव साहब को आप कहते हैं बाला साहेब की नकली संतान है।
हम्म,
वो वंदनीय हिंदू हृदय सम्राट जिन्होंने आपके साथ तीस साल खड़े रहे, उस राजनीतिक पक्ष पे जब आप कहते हैं या आकर अमित शाह कहते हैं कि ज़रा इनसे ये बुलवाइए, congress पार्टी से ये बुलवाइए, हम आपसे पूछते हैं तीस साल हमने आपके दुख में सुख में साथ दिया, हमने अपने अलायंस का धर्म निभाया, आपने हमें क्या काम कराया, आपने हमें क्या पे बैक किया, आपने हमारे पीठ में खंजर खंजर घोपाया।
हम्म,
तो ये इस तरीके के लोग हैं। महाराष्ट्र इससे नाराज़ है कि आप यहाँ पे बंटवारे की राजनीति की बात करते हैं, बांटने काटने की राजनीति, पर यही बांटने काटने का काम तो आपने किया है और अब लूटने का भी काम कर रहे हैं। तो बांटना, काटना और लूटना ये भारतीय जनता पार्टी का election टूल किट रहा है 1980 के दशक से। ब्रिटिशर्स राज ने डिवाइड एंड रूल शुरू किया था, फिर वो तो निकल गए थे, congress और बाकी सारे फ्रीडम फाइटर्स ने लेकर उनको भगाया था, पर 1980 के दशक में भारतीय जनता पार्टी आकर उनकी वंशज बन गए, उनकी विचारधारा के उसको आगे लेकर बढ़े हैं।
हम्म, हम्म।
बांटने काटने लूटने की बात वही करता है जिसके मन में इस तरीके का काम हो। महाराष्ट्र उससे नहीं सहमत होने वाली है, लोकसभा में दिखाया है, इसी का परिणाम अब इनको विधानसभा में भी मिलेगा।
विधानसभा में संजय जी, आ, एक सवाल आपसे। देखिए, हमने लोकसभा चुनाव में देखा कि आप लोगों का संविधान बदल देंगे आ, और आ, आरक्षण खत्म कर देंगे। ये जो आप लोगों का political नैरेटिव था वो काम कर गया। हरियाणा में पांच सीटें जीती आपने, यूपी में चुनाव जीता, भले ही दिल्ली में ना जीतना हो, लेकिन अरविंद जी का वो बयान कि योगी जी को हटा देंगे वगैरह, इसका काफ़ी असर हुआ और आप लोगों ने भी खूब जमकर ये बातें कही। अब ये बताइए कि बीजेपी को समझ में आया कि अगर जातियों के आधार पर वोट होगा तो उनका नुकसान है, तो उनको धर्म के नाम पर एक करें।
उन्होंने लोकसभा चुनाव से ये लेसन सीखा और उन्होंने देखा, वो हमने देखा कि हरियाणा में क्या हुआ, कैसे शीला उनको शैलजा कुमारी शैलजा को को लेकर के जाट बनाम नॉन नॉन जाट किया उन्होंने, सारी उसका नुकसान हुआ।
अभी आप आ गए ना उस पर, जाट बनाम जाट जाट।
मैं मैं, मैं बता उसका फ़ायदा, लेकिन चूंकि आप हरियाणा में एक नहीं थे, अलायंस नहीं हुआ, congress से आप लोगों की नाराज़गी भी थी, मुझे पता है तीन सीटों पर लड़ने को तैयार हो गए थे, पर क्या congress ने बड़ा दिल दिखाया है महाराष्ट्र में?
जी। हम्म। हम्म।
अब आप कह रहे हैं आपने बड़ा दिल दिखाया है, तो आप लोगों की एकता ना रही हरियाणा में, हरियाणा को नुकसान हुआ। महाराष्ट्र में भी ये सवाल मैं प्रियंका जी से पूछूंगा, लेकिन महाराष्ट्र में आप प्रचार कर रहे हैं, आपको लगता है कि काडर जो है सब एक है, congress का, आपका, शिवसेना यूबीटी का, आप लोग एक होकर लड़ पा रहे हैं, काफी बागी भी लड़ रहे हैं,
देखिए, ऐसा है कि आपने पहले अभी कहा कि अब इनको समझ में आ गया तो धर्म के नाम पर राजनीति कर रहे हैं। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जहां हिंदू मुसलमान की राजनीति नहीं है वहां क्या नारा लगाते हैं? वहां कहते हैं बटोगे तो जीतोगे। वहां बटोगे कटोगे नहीं कहते। अभी आपके मुंह से निकला ना जाट नान जाट, वहां क्या कहते हैं? हिंदू हिंदू अलग हो जाओ, हिंदू हिंदू आपस में बट जाओ, जाट के खिलाफ गैर जाट हो जाओ, बटोगे तो जीतोगे, वहां नारा ये है। झारखंड में क्या कर रहे हैं? आदिवासी के खिलाफ गैर आदिवासी एक हो जाओ, वहां हिंदू हिंदू आपस में बट जाओ। तो ये भारत की राजनीति के सबसे फरेबी लोग हैं। मैं तो इसको भारतीय झूठा पार्टी कहता हूँ और मैं तो प्रधानमंत्री के बारे में कहता हूँ कि झूठ बोलने की महारत है उनको। गंजे को भी कंघी बेच सकते हैं, ये हुनर है हमारे प्रधानमंत्री के अंदर, ये आप याद रखिएगा। तो इसलिए आज महाराष्ट्र में जो कार्ड वो खेलने की को आप पूछ रहे हैं ना, नैरेटिव क्या है?
आप लोग एक हैं कि नहीं?
नैरेटिव एक नारा क्या है यहाँ पे? यहाँ पे एक नारा है गद्दारों से सावधान। यहाँ छत्रपति शिवाजी महाराज को मानने वाले लोग हैं और उनको मानने वाले लोग कहते हैं गद्दारों को माफ़ी नहीं। तो गद्दारी हुई ना उद्धव ठाकरे जी के साथ, शरद पवार जी के साथ। हमने अब तक कार चोर सुना, बाइक चोर सुना, सोना चोर सुना, ये तो पार्टी चोर हैं, विधायक चुराते हैं ये लोग। तो इनसे सावधान रहने की ज़रूरत है। इसलिए लोग यहाँ पे तो विधानसभा में नारे लगते थे पचास खोके एकदम ओके। आपने एक दो पार्टियों को तोड़ा है। बाला साहब ठाकरे की पार्टी जो मराठी अस्मिता के स्वाभिमान का प्रतीक है, उसको आपने तोड़ने का काम किया। किस फेडरल स्ट्रक्चर में आपको यकीन है? आपने उद्धव ठाकरे जी की सरकार को गिराने का काम किया।
तो अभी उसका बदला लेने का मन है यहाँ के लोगों का।
वो
लोकसभा में थोड़ा तीस सीटों पे हराया, इस बार और सफाया करने का मन है।
नहीं, आप लोग एक तो है ना जमीन पर, मतलब समझना चाह रहा हूँ, आप तो आए प्रचार करने के लिए, क्योंकि आपका, आप तो आके नेता तो एक हैं, आप तो खूब रैली कर रहे हैं, लेकिन आपके कार्यकर्ता जमीन पर एक है कि नहीं?
देखिए ऐसा है, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए ऐसा है, एक बात सुन लीजिए, एक बात सुन लीजिए, छोटी छोटी चीज़ों को मुद्दा बनाया जा सकता है मीडिया में, बिल्कुल ठीक है, बनाना भी चाहिए, लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि 144 करोड़ की आबादी वाले देश में हर जगह ऐसा है। nda के क्या सारे दल हर राज्य में एक साथ लड़ते हैं?
हम्म,
भाई जेडीयू nda के साथ था तब भी नॉर्थ ईस्ट में अलग लड़ता था, उनके पाँच विधायक जीत के आए थे, उनको तोड़ लिया इन लोगों ने।
हम्म, हम्म।
रामविलास पासवान जी की पार्टी अलग लड़ती थी, शिवसेना उद्धव ठाकरे जी की पार्टी जब बाला साहब थे तो मुझे याद है उत्तर प्रदेश में भी चुनाव लड़ते थे nda के खिलाफ। तो ये कहना कि एक इतने बड़े देश में आप ये उम्मीद करें कि हर राज्य में एक तरह की रणनीति होगी, संभव नहीं है।
नहीं, आप लोग तो संविधान, संविधान बचाना है ना आपको तो।
हरियाणा में, हरियाणा में हम अलग लड़े, हरियाणा में हम अलग लड़े, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर आज हमने ये फैसला लिया कि हम चुनाव नहीं लड़के भी साथ देंगे महाविकास अघाड़ी का, और महाविकास अघाड़ी एकजुट होकर चुनाव लड़ रही है। उनमें कभी आपको डिफरेंसेस, कभी कोई भाषा सुनाई पड़ती होगी, वो उतना महत्व नहीं है। एक परिवार में चार भाई रहते हैं तो उसमें अलग-अलग भाषा सुनाई पड़ती है, तो ये तो इतनी बड़ी पार्टियां हैं।
नहीं, यहाँ ये चार भाई, यहाँ तो भाइयों के बीच में और परिवार के बीच में समस्या हो गई, अलग पार्टियां बन गई, सरकार बदल गई, सरकार बन गई।
वो सब राजनीति का हिस्सा है, लेकिन उससे ना तो इनके मुद्दे पीछे हट रहे हैं, ना इनकी लड़ाई पीछे हट रही है। महाविकास अघाड़ी जो इस समय अपने मुद्दों को लेके सामने है और जो बातें वो जाके कह रहे हैं कि भाई दो लाख करोड़ की योजना आप गुजरात लेके चले गए, यहाँ के लोगों का हक मारा, जो बात वो कह रहे हैं कि भाई दो पार्टियों को आपने तोड़ा है, आपने घड़ी चुराई है, आपने तीर कमान चुराया है, तो ये सारी चीज़ें मुद्दा है।
ठीक है प्रियंका जी, इन्होंने कहा कि परिवार को लड़ाने वाली बात है। अजित पवार साहब ने एक इंटरव्यू में कहा है कि आइडियोलॉजी क्या होती है, सत्ता सबसे ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
तो आइडियोलॉजी की तो बात ही नहीं हो रही। एक टाइम था कि सोशल आंदोलन भारत में आइडियोलॉजी को लेकर के लोग लड़ते थे, भले टूटी चप्पल पहन के राजनीति करते थे, और अब भी कुछ लोग कर रहे हैं। आप लोगों ने भी congress के साथ अलायंस किया,
हम्म।
आपको उनसे पिछले लोकसभा विधानसभा चुनाव में आप लोगों कट थ्रोट कंपटीशन था, आइडियोलॉजिकल लड़ाई थी शिवसेना और congress की। congress ने हमेशा शिवसेना बाला साहब को दोष दिया बाबरी मस्जिद डेमोलिशन का, और आप लोग बाबरी मस्जिद डेमोलिशन को तमगे की तरह अपनी छाती से लगा के रखते हैं।
हम्म।
तो आइडियोलॉजी तो महाराष्ट्र election में नजर नहीं आ रही है इस बार, और कब पिछले दो बार से तो नहीं नजर आ रही है।
एक चीज़ और करेक्ट कर दूं आपको, जो अभी संजय जी कह रहे थे, आपको शायद पता नहीं है कि जो बाई इलेक्शंस उत्तर प्रदेश में चल रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ भी उम्मीदवार शरद अजीत पवार जी के गुट ने लगाए हैं।
हम्म।
उत्तर प्रदेश में एनसीपी अजीत पवार की पार्टी लड़ रही है अपने सिंबल पे बाई इलेक्शंस में, just letting you know. So जब एकता की बात होती है तो वहाँ पे भी, वहाँ युति में भी कोई एकता नहीं है। I give you an example. जहाँ जहाँ bjp के कैंडिडेट्स हैं वहाँ वहाँ रिबेलियन कैंडिडेट्स हमने खड़े किए हैं इंडिपेंडेंट के रूप में।
हम्म।
और first time I think Maharashtra की हिस्ट्री में होगा कि over sixty people were suspended by the BJP.
हम्म।
यानी बीजेपी में आज किसी, जो पहले होता था ना कि ओ modi जी का डर है, अमित शाह का डर है, वो लोग टॉप बॉसेस हैं, वो चाणक्य हैं, वो डर भी अब खत्म हो गया है महाराष्ट्र में।
नहीं नहीं, हिमाचल में भी हमने देखा उनके काफी बागी लड़े थे, हरियाणा में भी काफी बागी लड़े उनके।
हाँ, महाराष्ट्र एक बड़ा बड़ा राज्य है, please understand the difference.
हाँ हाँ।
90 seats, 40 seats, 50 seats and 288 सीट्स।
अरे आप जब यूपी का एग्जांपल दे रहे हैं बाई election के, तो इसलिए मैंने बोला आपको।
अब नहीं नहीं, मैं तो बस बता रही थी कि अनेकता उनमें भी है। I was just adding one more thing, जब मैं आपको महाराष्ट्र का भी आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ।
हाँ ठीक है, ठीक है, I got I got it.
दूसरी चीज़ आपने कहा आइडियोलॉजी नहीं है, हम तो अभी भी अपनी आइडियोलॉजी पे चल रहे हैं। क्या हमारी आइडियोलॉजी बदली होगी, क्या बदलाव हमें आया जिससे आपको लगता है congress पार्टी, हमने तीनों ने मिलकर हमने कहा हम we are independent on following our own ideology. अभी भी हम शान से जाते हैं अयोध्या, हम शान से मानते हैं कि हाँ हम हमारे कार सेवक उसमें थे, कोई हमें दिक्कत नहीं है बोलने में और बोलते रहेंगे। ये बात भी सत्य है कि rahulgandhi जी जब आए थे पिछली बार, जब महाविकास अघाड़ी की जॉइंट रैली हुई थी, उन्होंने बाला साहेब ठाकरे जी के मेमोरियल में जाकर श्रद्धांजलि अर्पित की थी।
हम्म।
वक्त बदलता है और वक्त के अनुसार राजनीतिक पार्टियाँ बदलती हैं, जनता की अपेक्षाओं के अनुसार बनती हैं। और प्लीज़ अंडरस्टैंड वन थिंग, हर राजनीतिक पार्टी एनजीओ नहीं बननी है, राजनीति करने आई है। अगर महा देश की राजनीति रंग रूप बदल रही है, जहाँ पे संविधान को ख़त्म करने का काम हो रहा है, प्रजातंत्र को ख़त्म करने का काम हो रहा है, महाराष्ट्र उसका एक ज्वलंत उदाहरण है। जब सुप्रीम कोर्ट कह देता है कि बाकायदा अनकॉन्स्टिट्यूशनली सरकार बैठी है, इन लोगों को डिस्क्वालीफाई होना चाहिए एज पर शेड्यूल 10, उनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता है, वो सरकार अभी भी कायम है और सुप्रीम कोर्ट में वो लड़ाई हम लड़ रहे हैं। जब election commission people's representation act कहता है कि ये जो सिंबल और पार्टी नेम 2/3 स्प्लिट तब माना जाता है जब ऊपर से नीचे वर्टिकल स्प्लिट होता है, आप सिर्फ लेजिस्लेटिव स्ट्रेंथ के आधार पर किसी को पार्टी का पक्ष और चिन्ह दे देते हैं। इन हर, हर मापदंड से उल्लंघन हुआ है। तो जब लड़ाई का लड़ाई में बदलाव आता है, जब एस्पिरेशंस में बदलाव आता है, जब उम्मीदों पे बदलाव आता है, तब राजनीतिक पक्ष का धर्म बन जाता है कि वो अपनी लड़ाई को रीलुक करें। तो ये रीलुकिंग जो होता है is not an ideological compromise, it is a political understanding as to what the people of this country want and people of my state deserve.
बड़ा बहुत अच्छे से समझाया आपने, बहुत अच्छे से समझाया, बहुत नहीं बहुत अच्छे से समझाया, but at the end of the day कि coming to the power is important more than ideology.
Thank you. No, that is Ajit Pawar's idea. See, that Ajit Pawar has categoric, नहीं, नहीं, Ajit Pawar ji has very categorically said कि मैंने 48 घंटे की सरकार बनाई, अडानी मेरे साथ बैठा था उस टेबल पे, कहा, आपने सबने वो इंटरव्यू देखा होगा।
अरे but again you are the same the same thing but intellectually more with हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल देखा है, बिल्कुल बिल्कुल।
जब वो कहते हैं कि एक इंडस्ट्रियलिस्ट बैठकर सरकार की रूपरेखा तय करता है, और फिर कहते हैं हाँ ईडी, सीबीआई, आईटी के सारे केसेस बंद करने के लिए उनके सारे जो एनसीपी के गए हैं, जो इकबाल मिर्ची से संबंध रखते थे, बीजेपी कहती थी, आरोप लगाती थी, प्रफुल्ल पटेल जी उनके साथ राज्यसभा में बैठे हैं, जो सत्तर हज़ार करोड़ का घोटाला करते हैं वो डीसीएम बैठे हैं, जिनको चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग करने वाले देवेंद्र फडणवीस बयानबाजी करते थे, वो उनके बगल में बैठे हैं। नहीं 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 कदी करना नहीं, यानी मैं कभी भी अलायंस करूंगा नहीं एनसीपी के साथ, वो करते हैं। तो सारा जो मापदंड है आइडियोलॉजिकल क्वेश्चन, वो उन्होंने क्लियरली कहा कि एनसीपी अजीत पवार जो है वो इसीलिए बनी है कि मैं अपने परिवार की लड़ाई परिवार से करा दिया, मुझे जो करना है मैं करूंगा, क्योंकि मेरे लिए power is important. He has said this, which is okay, that is his thought process.
Which is for everyone for that matter.
For if power, I tell you, no no no, I tell you one more thing, if power was so important for Uddhav Balasaheb Thackeray ji, he wouldn't have stepped down the next day.
Intellectually you have said it.
Varsha बंगला छोड़ते, मातोश्री पे जाते, अपनी पूरी पार्टी पक्ष को उन्होंने एक ही चीज़ कही, मैं अपने वचन की मान रखूंगा, जिसको जाना है वो जाए। चालीस चले जाते हैं, तेरह एमपी चले जाते हैं, वो लड़ाई लड़ते रहते हैं और फिर लोकसभा चुनाव में जो तेरह लेकर गए वो सात पे आते हैं, जिनके साथ छः थे वो नौ पे आते हैं, और जो तेईस लेकर भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी चाणक्य बन रही थी महाराष्ट्र में, वो भी नौ पे आ जाती है। वो एक लड़ाई होती है। कॉम्प्रोमाइज़ करना होता, हम भी कह रहे थे अरे शिंदे कह रहा है चालीस भाग गए तो हमें वापस बीजेपी के साथ जाना, नहीं। So that is the belief I believe is a ideology worth fighting for.
ठीक है, डन।
ज़बान की, ज़बान की कीमत।
आखिरी एक सवाल संजय जी, और आप लोगों को जाना है, कैंपेन करना है, इंपॉर्टेंट टाइम है। संजय जी, आइडियोलॉजी की बात की, अजीत पवार हों या नवाब मलिक साहब का स्टेटमेंट सुना, आज मिलिंद देवड़ा से भी बात हमारी हुई, सब थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हैं बटेंगे तो कटेंगे के नैरेटिव से। आपको लग रहा है कि जो एलाइज हैं बीजेपी में भी फॉर दैट मैटर, थोड़ा देवेंद्र फडणवीस भी बहुत ज़्यादा अलाइन नज़र नहीं आते हैं, अमित शाह ने कह दिया है कि कोई चेहरा नहीं है मुख्यमंत्री का, आप लोगों का भी कोई चेहरा नहीं है। ये अभी प्रियंका से भी पूछूंगा कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा, वो चेहरा इनकी तरफ से भी अनाउंस नहीं किया गया है। तो बड़ा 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 फैला हुआ है चुनाव, समझ नहीं आ रहा है कि मतलब अगर सोचा है एक वोटर के तौर पर मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं है, सब कंफ्यूज हैं कि भाई ये भी शिवसेना है, वो भी शिवसेना है, ये भी एनसीपी है, वो भी एनसीपी है, पहले दो सब साथ में सब अलग अलग हो गए, जनता कहाँ जाए? बाकी वो लाडली बहना है वो पंद्रह सौ दे रहे हैं, महालक्ष्मी योजना आ गई वो तीन हजार दे रहे हैं, तो बड़ा हवा में चुनाव है, समझ नहीं आ रहा।
नहीं नहीं नहीं, कंफ्यूजिंग नहीं है, बिल्कुल एकदम कंफ्यूजिंग नहीं है।
हम्म।
एक तरफ वो लोग हैं जो अपने सिद्धांतों के साथ खड़े रहे, उन्होंने कहा हम भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे और हम टूटेंगे नहीं, हमारी संख्या भले कम है, हम अपनी पार्टी के साथ, अपने सिद्धांतों के साथ, अपने विचारों के साथ खड़े रहेंगे। तो खड़े रहे उद्धव ठाकरे जी।
शरद पवार जी भी खड़े रहे। दूसरी तरफ गद्दारों की वो फौज है जिसको महाराष्ट्र की जनता ने चिन्हित कर लिया है कि आपने बीजेपी के साथ मिलके खरीद फरोख्त करके आसाम में विधायकों को ले जाके पार्टी को तोड़ के गद्दारी की है। और ये छत्रपति शिवाजी महाराज को मानने वाला स्टेट है। मैं तो कह रहा हूं ना, यहां एक एक आदमी ये कह रहा है कि गद्दारों को माफी नहीं है, जिन लोगों ने गद्दारी की है, पार्टियां तोड़ी है। तो कंफ्यूजन कहाँ है, किस बात का कंफ्यूजन है? बहुत साफ है, एक तरफ उद्धव ठाकरे है, दूसरी तरफ शिंदे हैं। लोग दोनों का चेहरा देखते हैं तो कहते हैं शिंदे ने गद्दारी की, इनकी पार्टी तोड़ी।
बीच में modi जी भी हैं, उसमें फडणवीस साहब भी हैं।
मराठी modi जी तो वो तो वो तो वॉशिंग मशीन लेके बैठे हुए हैं ना modi जी। देखिए, modi जी के बारे में इस देश के लोगों के मन में कोई भ्रम हो तो उसको दूर कर लेना चाहिए। नरेंद्र modi जी का न कोई सिद्धांत है, न उनकी बात का कोई मतलब है। एक काम वो कर सकते हैं, झूठ बोलने में अगर कोई प्रतियोगिता कराई जाए तो दुनिया में नंबर एक पे आएंगे, उसमें नंबर दो पे नहीं आएंगे वो।
अगर अगर यही बात आप दिल्ली चुनाव में पूछते हैं ना तो मैं आपको बहुत सारे काउंटर देता, लेकिन महाराष्ट्र में इसलिए नहीं बोल रहा हूँ मैं।
आप बताइए, नहीं बोलिए, आप बताइए।
मैं, मैं फिर बोलूंगा, फिर वही बात हो गई, अरविंद जी ने कहा था गाड़ी नहीं लेंगे, घर नहीं लेंगे, फिर मैं मैं पूछूंगा दिल्ली चुनाव में आपसे, महाराष्ट्र का चुनाव है,
नहीं, आप एकदम पूछिएगा, एकदम पूछिएगा, एकदम पूछिएगा। तो आज ये एक ऐसे शख्स बन गए हैं, सत्तर हजार करोड़ के घोटाले का आरोप आपने अजीत पवार के ऊपर लगाया, सिंचाई और फाइल नहीं मिल रही है, उनको आपने अपने साथ मिला लिया, गले मिल गए, राजा हरिश्चंद्र हो गए।
कोर्ट में ईडी ने बोला फाइल नहीं मिल रही है।
हसन मुशरिफ के घर पे ईडी जाती है, छापा मारती है, अब वो तुरंत जो है वो राजा हरिश्चंद्र हो गए। आपने छगन भुजबल के खिलाफ ईडी के केसेस शुरू किए, आपके साथ मिल गए, वो ईमानदार हो गए। आपने प्रफुल्ल पटेल को इकबाल मिर्ची से जोड़ा, दाऊद इब्राहिम से जोड़ा, नवाब मलिक को दाऊद इब्राहिम से जोड़ा। आपके आपके कोई सिद्धांत उसूल कुछ हैं? आपको जब सुविधा होगी तो आप नवाज शरीफ से भी गले मिल के मिलने चले जाएंगे, बिना बुलाए उनके बर्थडे का केक काटने चले जाएंगे, क्योंकि आपको अपने दोस्त को ठेका दिलाना है पाकिस्तान में। हिंदुस्तान में मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलानी है और दुबई के शेखों को और कतर के शेखों को गले लगाना है और जाके वहां मस्जिदों में आपको बैठने में कोई समस्या नहीं, क्योंकि वहां जैसा का धंधा चल रहा है अमित शाह के बेटे का। आपने अपने एक दोस्त के लिए ये काम किया हिंदुस्तान के अंदर, ये हंसने की बात नहीं है सौरभ जी। जहां जहां देश का प्रधानमंत्री जाता है वहां वहां अडानी का व्यापार आता है।
मुझे आपकी बात से आपने मुझे
जहां जहां प्रधानमंत्री देश का जाता है वहां वहां अडानी का व्यापार आता। आप बांग्लादेश की बात कर रहे थे, बांग्लादेश के खिलाफ भारत के प्रधानमंत्री बोल सकते हैं एक शब्द भी? आपको लगता है चार हजार करोड़ रुपए बिजली का बकाया है अडानी का, एक शब्द भारत के प्रधानमंत्री बांग्लादेश के खिलाफ नहीं बोल सकते।
बांग्लादेश घुसपैठियों की बात करते हैं, का किसके सुरक्षा में है बॉर्डर? modi की सुरक्षा में है,
बीएसएफ।
और बांग्लादेश के साथ क्रिकेट भी खेलते हैं और कहते हैं all eyes on Hindus.
अमित शाह की सुरक्षा में है, अमित शाह की सुरक्षा में है। बांग्लादेश से कोई मुंबई कैसे आ जाएगा? बांग्लादेश से कोई दिल्ली कैसे आ जाएगा? मैं तो कह रहा हूं बांग्लादेश से उत्तर प्रदेश कैसे आ जाएगा? सुरक्षा तो तुम्हारी है दस साल से। दस नाम अच्छा बताइए किसी भाजपाई से जो बांग्लादेश के बारे में बोलता है, बांग्लादेश के घुसपैठियों के बारे में बोलता है, किसी बांग्लादेशी को या किसी विदेशी नागरिक को आप हिंदुस्तान में पाएंगे, उसको डिपोर्ट करने की जिम्मेदारी तो नरेंद्र modi की है कि Priyanka Chaturvedi की पार्टी की है, कि अरविंद kejriwal की पार्टी की है, किस पार्टी की है? modi जी की है ना। दस नाम आप मुझे बताइए दस साल में कि उन्होंने इन दस बांग्लादेशियों को हिंदुस्तान से डिपोर्ट किया, बताइए आप।
ये आपने अपनी बात बोली, जब मैं मुस्कुराया क्यों जब आप बोल रहे थे, मुस्कुराए इसलिए कि आपने बोला कि इन्होंने फलाने को कर लिया, ढिमकाने को कर लिया। आपने भी तो पूरी पॉलिटिक्स congress के खिलाफ की, आज साथ में है ना आप लोग भी।
देखिए ऐसा है, आप देख, देखिए, नहीं, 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 मैं, मैं, मैं आपको, नहीं, नहीं, मैं आपको सिर्फ ये कह रहा हूं कि हमारे खिलाफ जो भी मामले चले, जितनी भी यातनाएं हमको दी गई, हमने उसको झेला, बर्दाश्त किया, फिर भी इनसे लड़ रहे हैं, फिर भी इनके खिलाफ खड़े हैं।
ठीक है, तो मतलब ठीक है, सबका सबका सब सबका दामन।
लेकिन आपने क्या कर रखा है? जो आपके सामने सरेंडर हो जाए, घुटना टेक हो जाए, उसके सारे सारे गुनाह माफ, फिर वो कोई आरोपी नहीं है। वो चाहे जनार्दन रेड्डी हो, चाहे वो, अ, अ, नारायण राणे हो, चाहे वो अजीत पवार हो, चाहे वो शुभेंदु अधिकारी हो, चाहे वो हेमंत विश्व शर्मा हो, आप बुकलेट जारी करेंगे वाटर घोटाले का और फिर वो उसको मुख्यमंत्री बनाएंगे आप।
There's just one thing Saurabh ji मैं आपसे कहना चाहूँगी, क्योंकि महाराष्ट्र में एक मैक्रो नैरेटिव होता है जो दिल्ली से चलता है और एक यहाँ पे हम, क्योंकि यहाँ पे रह रहे हैं, हम देख रहे हैं, आपने कहा एक सेंस ऑफ कन्फ्यूजन है, election में कोई फेस नहीं है, जनता के मन में कोई कन्फ्यूजन नहीं है।
हम्म, हम्म,
आप कोई भी सर्वे देखेंगे, कोई भी सर्वे,
हम्म। एक, एक, एक सर्वे आया है जिसमें काफी मैंने इनका बड़ा बड़ा, हाँ, बड़ा इन्होंने
वो, वो, वो I N S वाला मत बताइएगा, आ, आप एक्स ndtv हैं, अदानी टीवी आपने देखी है।
अभी पहले इनसे पूछ लीजिए।
<laughs> सो, सो I N S पे तो हम चर्चा ही नहीं करेंगे। इट्स अ, इट्स अ, देखिए वैसे ही लोगों का एग्जिट पोल्स और ओपिनियन पोल्स पे पूरा क्या फीलिंग है वो ख़त्म हो चुकी है। और रही बात I N S ने कोई सर्वे कर दिया, आई ए एन एस, वो वी ऑल नो यार, मैं तो बार बार बोल रही हूँ, बोल धारावी बोल की चक-, चक्कर में ये हाल, हालत हो रही है। जो इंसान, जो एक इंडस्ट्रियलिस्ट ये डिसाइड करता है कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से महाराष्ट्र में सरकार बनाएगी 2019 में, और फिर 2022 में भी उनका नाम आता है, तो सवाल उठता है कि why is he interested in Bharatiya Janata Party coming to power, what favour is BJP giving to him, and we all know Dharavi जो है वो है। पर चलिए मैं अभी मैं उस पर तो मैं, I can tell you in detail the story, but यहाँ पे सवाल ये है कि जनता से जहाँ जहाँ सर्वे हुए हैं, फॉरगेट द सर्वे, जो जो इंडिपेंडेंट सर्वेज हुए हैं, इंटरनल सर्वेज हुए हैं, बाकी पक्षों के हुए हैं, there is clear narrative that Uddhav Sahab Thackeray is one of the most wanted chief minister by the people of Maharashtra.
He has enjoyed the popularity as a chief minister, he was amongst the most popular while he was in government. His work has spoken for himself, and even till today, by over 8 to 10 percentage points, Uddhav Thackeray ji is leading. In every district, every assembly, you can do that survey. So there is no confusion in people's mind. उन्होंने ये ठाना है कि उद्धव ठाकरे जी को फिर से चीफ मिनिस्टरशिप की जिम्मेदारी देनी है। So there is no confusion in people's mind.
ठीक है, दोनों लोगों को सुना, मैं थोड़ा सा कंक्लूड करता हूँ। हाँ, संजय जी तो बहुत सारे दिल्ली के चुनाव में संजय जी से पूछेंगे कि अरविंद जी ने बहुत सारी बातें कही थी, फिर उसमें यू टर्न क्यों लिया। पहले भी पूछा है हमने इनसे, ऐसा नहीं आगे पूछ लेंगे। जैसे congress के खिलाफ राजनीति की, उसी शीला जी के खिलाफ राजनीति की, मनमोहन जी के खिलाफ, सोनिया सो, सोनिया गांधी को जेल में डालेंगे आएंगे, शीला जी को जेल में डालेंगे आएंगे, ये सारी बातें आम आदमी पार्टी ने कही, कही थी।
मैं तो किसी क्वेश्चन से भागता ही नहीं,
तो खैर नहीं भागते, मुझे पता संजय, तभी हम ये बात बोल रहे हैं सारे सारे।
सब सवाल पूछेगा।
तो वो पूछेंगे दिल्ली के विधानसभा चुनाव में, लेकिन आइडियोलॉजी पर बात हुई, बहुत दिलचस्प है। हमने कोशिश की कि आ, हम आपको ये समझाएं, क्योंकि अखबारों की अगर फ्रंट पेज स्टोरी है कि बटेंगे तो कटेंगे और योगी आदित्यनाथ जी का बयान है, और फिर नीचे modi जी का बयान है, ऊपर modi जी का बयान है, योगी जी का बयान है, तो एक मुद्दा ये चुनाव में हो गया है बड़ा। अब उसे कैसे लड़ रही है महाराष्ट्र विकास अघाड़ी, वो हमने कोशिश की संजय जी से और प्रियंका जी से समझने की। उम्मीद है कि हम वो बात समझा पाए होंगे। और इनकी बातें जनता की कितनी समझ में आएंगी वो तो तेईस तारीख को नतीजे आएंगे तब पता चले कि एटलीस्ट मैं इतना समझ रहा हूँ कि इस बार का चुनाव प्रिडिक्ट करना मेरे बस की बात तो नहीं है।
पर महाविकास अघाड़ी की जुलूस रैली में आप ज़रूर पार्टिसिपेट करना, हम सबसे फिर तेईस तारीख को ज़रूर बाइट लेकर तभी दिल्ली वापस जाना।
डन डन डन, दैट दैट वो हम करेंगे। बाकी संजय जी तो दिल्ली में है ही हैं हमारे साथ, हमें देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।